हेलो बच्चों। बच्चों, यह है Chapter 15 Hindi नवीन पल्लव। मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Dolly Verma. बच्चों, इससे पहले वीडियो में हमने Chapter 15 सुबह कविता का एक्सप्लेनेशन किया था और हमने बहुत अच्छे से उसको समझा था। और आज यह हमारी Chapter 15 की दूसरी वीडियो है, जिसमें हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज को समझेंगे। जैसा कि आप सबको पता है, Chapter 15 एक कविता है और जिसका नाम है सुबह। सुबह कविता। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं बच्चों, सुबह कविता। तो चलिए अब हम इस कविता में दिए गए question answers, word meanings, fill ups, matching हम सब कुछ बहुत अच्छे से समझते हैं। बच्चों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, क उत्तर लिखिए। यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं और आपको उनके उत्तर लिखने हैं। क्वेश्चन वन, कलियाँ कब खिल जाती हैं? कब खिल जाती हैं कलियाँ? सूरज की किरणें आने पर कलियाँ खिल जाती हैं। ये बच्चों आपको पहले भी मैंने बताया कि कलियाँ कब खिलती हैं। जब सुबह सूरज की किरणें निकल आती हैं तो चारों ओर बहुत ही सुंदर वातावरण हो जाता है और कलियाँ खिलकर फूल बन जाती हैं। तो क्वेश्चन क्या है? कलियाँ कब खिल जाती हैं? सूरज की किरणें आने पर कलियाँ खिल जाती हैं। क्वेश्चन टू, हवा कैसी चलती है? हवा मस्तानी होकर चलती है। मस्तानी मस्त होकर, जिसे कोई भी फिक्र नहीं है, सिर्फ अपनी धुन में ही चले जा रही है। तो हवा कैसे चलती है बच्चों? हवा मस्तानी होकर चलती है। विराम चिन्ह। इसके बाद बेटा प्रश्न तीन में है, सुबह किनको भली लगती है? सुबह किनको भली लगती है? जो मेहनत करते हैं। तो इसमें हम आंसर में क्या लिखेंगे? मेहनत करने वालों को। सुबह मेहनत करने वालों को भली लगती है। एक बार मैं फिर से आंसर रिपीट कर रही हूँ, सुबह मेहनत करने वालों को भली लगती है। अब इसके बाद बेटा प्रश्न चार है, सुबह होने पर हम क्या खो देते हैं? क्या खो देते हैं हम? आलस। तो हम इसके उत्तर में क्या लिखेंगे? सुबह होने पर हम आलस खो देते हैं। हम जो आलस, हमें सुस्ती आई होती है ना, हम उसको छोड़कर अपने काम में लग जाते हैं। तो यही क्वेश्चन है कि सुबह होने पर हम क्या खो देते हैं? सुबह होने पर हम आलस खो देते हैं।
बच्चों, अब क्वेश्चन आंसर्स के बाद ख कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। यह कुछ चार पंक्तियाँ दी गई हैं और यह पंक्तियाँ कविता से ली गई हैं। नंबर वन, सूरज की डैश आती हैं। क्या आती हैं सूरज की किरणें? सूरज की किरणें आती हैं। नंबर टू, सारी डैश खिल जाती हैं। <clears throat> क्या खिल जाती हैं? कलियाँ। सारी कलियाँ खिल जाती हैं। थ्री, बहते हैं उनके मीठे स्वर, आधा स व र। बहते हैं उनके मीठे स्वर। नंबर फोर, डैश प्यारी लगती जिनको। इसमें क्या आएगा बच्चों? मेहनत। मेहनत प्यारी लगती जिनको। तो ये चारों पंक्तियाँ पोयम में से ली गई हैं और जहाँ ब्लैंक हैं वहाँ आपको यह शब्द लिखना है। एक बार मैं फिर से पढ़ती हूँ। सूरज की किरणें आती हैं, सारी कलियाँ खिल जाती हैं, बहते हैं उनके मीठे स्वर, मेहनत प्यारी लगती जिनको। तो सभी बच्चे अपनी बुक में ये काम कंप्लीट करेंगे। इसके बाद है बच्चों मैचिंग, मिलान कीजिए। मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, अभी तो यहाँ पर आप लाइन से मैच करेंगे, लेकिन आप ये काम अगर कॉपी में करते हैं या एग्ज़ाम में करते हैं तो बेटा आपको वर्ड के सामने सही आंसर लिखना है। अब जैसे यहाँ पर चलिए हम देखते हैं मिलान। अंधकार, अंधकार प्रकाश, यहाँ पर उनके विपरीतार्थक शब्द लिखा हुआ है। अंधकार मीन्स अंधेरा और प्रकाश मीन्स उजाला, रोशनी। तो अंधकार से प्रकाश यहाँ ऑलरेडी आपकी बुक में मैच किया हुआ है। इसके बाद दूसरा शब्द है बच्चों मीठा। मीठा खट्टा, तो हम मीठा को किससे मैच करेंगे? खट्टा से, खट्टा। इसके बाद है बच्चों ठंडा। ठंडा गरम, ठंडा गरम। ठंडा को गरम से मैच करने के बाद अगला शब्द है सुबह। सुबह शाम, सुबह शाम। सुबह को शाम से मैच करेंगे। और इसके बाद लिखा हुआ है भला। भला बुरा, भला बुरा। देखिए मैंने इन सब वर्ड्स के आगे नंबरिंग भी लिखी हुई है, तो आप भी सभी ये नंबर्स ज़रूर लिखेंगे। ओके, तो सभी बच्चे को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बाद है बच्चों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मौखिक उत्तर दीजिए। यहाँ पर चार क्वेश्चंस दिए गए हैं और आपको इनके आंसर यहीं पर लिखने हैं। क्वेश्चन वन, सूरज किस दिशा से निकलता है और किस दिशा में डूबता है? ये आप सभी को पता है ना, सूरज पूरब दिशा से निकलता है और पश्चिम दिशा में डूबता है। पूरब दिशा से निकलता है और पश्चिम दिशा में डूबता है। इसके बाद प्रश्न दो है बच्चों, दिन में खिलने वाले पांच फूलों के नाम बताइए। बहुत से फूलों के नाम हैं जो दिन में आप खिलते हैं, आपको पता भी है। मैंने यहाँ पर पांच नाम लिखे हुए हैं। सूरजमुखी, गुलाब, गेंदा, गुड़हल, कमल। ये पांच नाम लिखे हुए हैं बच्चों मैंने। सूरजमुखी, स पर बड़े ऊ की मात्रा है और म पर मुखी, म पर छोटे ऊ की मात्रा है। सूरजमुखी, गुलाब, गेंदा, गुड़हल, कमल। इसके बाद बच्चों प्रश्न तीन है, सूरज की किरणों में कितने रंग होते हैं बताइए। यहाँ पर सूरज की किरणों में कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं। यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं, बैंगनी, नीला, आसमानी, हरा, पीला, नारंगी, लाल। ये सात रंग लिखे हुए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, गाने वाली चिड़िया का नाम बताइए। आप सभी को पता है कि किसका गाना हमें बहुत अच्छा लगता है, जिसकी आवाज़ हमें बहुत अच्छी लगती है, और वह है चिड़िया कोयल। गाने वाली चिड़िया का क्या नाम होगा बच्चों? कोयल। एक बार मैं फिर से ये आंसर्स पढ़ देती हूँ। सूरज पूरब दिशा से निकलता है और पश्चिम दिशा में डूबता है। इसके बाद क्वेश्चन टू में आंसर है, यहाँ पांच फूलों के नाम बताए हैं, सूरजमुखी, गुलाब, गेंदा, गुड़हल, कमल। सूरज की किरणों में सात रंग होते हैं और गाने वाली चिड़िया का नाम है कोयल। बच्चों अब इसके बाद अगला प्रश्न है, चित्रों को देखकर बॉक्स के शब्दों से वाक्य पूरे कीजिए। यहाँ एक बॉक्स में कुछ शब्द दिए गए हैं, आपको ये पूरे करने हैं। मैं सुबह डैश करता हूँ। अब यहाँ बॉक्स में लिखे हुए हैं मुर्गा, स्नान, ब्रश, स्कूल, टहलने। तो इस सेंटेंस में क्या आएगा बच्चों? मैं सुबह ब्रश करता हूँ। उसके बाद है, उसके बाद डैश करता हूँ, स्नान, स्नान में नहाना, उसके बाद स्नान करता हूँ। तो ये आप सभी को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। यहाँ पर दो सेंटेंस हैं, मैं सुबह ब्रश करता हूँ, उसके बाद स्नान करता हूँ। अब बेटा उसके बाद अगला सेंटेंस है, मेरे पिताजी सुबह पार्क में टहलने जाते हैं। मेरे पिताजी सुबह पार्क में टहलने जाते हैं। मैं सुबह सात बजे स्कूल जाता हूँ। और लास्ट है, रोज सवेरे मुर्गा बांग देता है। मुर्गा बोलता है ना कुकड़ू को, तो रोज सवेरे मुर्गा बांग देता है। इसके बाद बच्चों अगला क्वेश्चन है, आप क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, सही का निशान लगाइए। नंबर वन, सुबह देर तक सोते हैं, जल्दी उठते हैं। आप सभी जल्दी उठते हैं ना, तो हमने यहाँ पर जल्दी उठते हैं पे टिक किया है। स्कूल पैदल जाते हैं या गाड़ी से जाते हैं? बेटा ये आप, ये आंसर आप खुद करेंगे। इसमें दोनों ऑप्शन में से जो जिस आंसर, अगर आप पैदल स्कूल आते हैं तो आप पैदल वाले पर टिक करेंगे, और अगर आप गाड़ी से आते हैं तो आप गाड़ी पर टिक करेंगे। इसके बाद थ्री है, सुबह नाश्ता करते हैं नहीं करते हैं। सुबह नाश्ता करते हैं, आप सभी दूध पीते हैं और नाश्ता देती हैं ना मम्मा आपको बनाकर। इसके बाद फोर में है, स्कूल जाने के पहले माता पिता के चरण छूते हैं नहीं छूते हैं। आप सभी छूते हैं और अगर नहीं छूते हैं तो आपको छूने चाहिए। इसके बाद है बच्चों, प्रतिदिन अपना काम पूरा करते हैं नहीं करते हैं। प्रतिदिन अपना काम पूरा करते हैं। तो इसमें जो दो है, नंबर दो पर लिखा है स्कूल पैदल जाते हैं गाड़ी से जाते हैं, ये बेटा आपको खुद करना है। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट एक्टिविटी है, बूझो तो जाने, सात दिनों में आता हूँ, छुट्टी संग मैं लाता हूँ, बच्चे हो या दफ्तर वाले सबको मौज कराता हूँ। आप सभी को पता है सात दिनों में कौन आता है, उस दिन हमारी सबकी छुट्टी होती है, रविवार, संडे, जिसको हम इंग्लिश में संडे बोलते हैं ना, रविवार। तो बच्चों मैं उम्मीद करती हूँ आप सबको सुबह कविता में दिए गए प्रश्नोत्तर, रिक्त स्थान, मैचिंग आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और आप सभी बच्चे अपनी हिंदी पल्लव की किताब में इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। और आपका होमवर्क भी यही है, आपको पेज नंबर 66, 67, 68 अपनी हिंदी पल्लव की बुक में कंप्लीट करने हैं। Thank you.